देश में तेजी से बढ़ रही कोरोना की रफ्तार, कोई दो राय नहीं है कि कितनी तेज रफ्तार के साथ कोरोना लगातार आगे बढ़ रही है। एक दिन में सबसे ज्यादा केस सामने आए हैं। देश में तेजी से कोरोना की रफ्तार को बढ़ते हुए देखा जा सकता है। एक दिन में सबसे ज्यादा केस सामने आए हैं। पिछले 24 घंटे में आठ हजार तीन सौ उनासी मरीजों की पुष्टि हुई है। कोरोना लगातार कहर बरपा रहा है। पिछले 24 घंटों में जो आंकड़े निकलकर सामने आए हैं नए मरीजों की, वो भयावह है। पिछले 24 घंटे में एक सौ तिरानवे लोगों ने अपनी जान भी गंवा दी है। यह भी हम आपको बता दें, कोरोना अपडेट पर अपडेट के साथ ये breaking news, देश में एक लाख बयासी हजार एक सौ तैंतालीस मरीजों की पुष्टि, एक लाख बयासी हजार एक सौ तैंतालीस का यह आंकड़ा मायने रखता है, जो बहुत तेजी के साथ बढ़ रहा है। ग्राफ ऊपर की तरफ जा रहा है कोरोना संक्रमित लोगों का। अब तक पांच हजार एक सौ चौसठ लोगों ने अपनी जान गंवा दी है इस संक्रमण की वजह से, इस महामारी की वजह से। इस महामारी ने इतनी जानें ले ली। छियासी हजार नौ सौ तिरासी मरीजों ने कोरोना को मात दी है। ये आ, अच्छी खबर और सुखदाई है कि लोग बचकर जो वापस आए हैं आ, उनकी संख्या ज्यादा है। देश में कोरोना के नवासी हजार नौ सौ पिचानवे एक्टिव केस इस वक्त भी हैं, जिनका इलाज किया जा रहा है। बचाने की भरपूर कोशिशें, हर तौर कोशिशें हो रही हैं, लेकिन फिर भी इससे इनकार नहीं किया जा सकता कि देश में तेजी से बढ़ रही है कोरोना की रफ्तार। लगातार पैर पसार रहा है कोरोना। एक दिन में सबसे ज्यादा केस सामने आए हैं और यही रफ्तार रही तो बहुत ज्यादा ये महामारी परेशान करेगी।